हलो दोस्तों तो मोरू आज फिर यूट्यूब पर आपके पास एक बार फिर आज मैं आपको बहुत अच्छी चीन पसान में जा रहा हूँ कि आपको कुछ सा डिवाइस लेना चाहिए और कुछ सा नहीं लेना चाहिए आज की डेट में क्यूंकि कुछ कंपनी बंद हो गई है इसने मां पहले मैं आज आपको पूरा बताूं गा और कों सा डिवाइस लीजिएक लिएए और ना लेए जिस सान हो सकता है और और किसी अब यहीं देने ऑ座 करड ΤWhयोंको बहुत पाइदा भी हो सकतिया। तो इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप इसनमें CV के 600, 680, 400 आप बिलकुल मत लें क्योंकि इसकी जो मक्ही है पहले 3000 रुपे की आये करती थी आज 11000 रुपे की मार्केट में बिक रही है और यह दूपारा आपको मिलेगी भी नहीं यह जो दोचर मक्ही लाश्ट है वही मिलेंगी इससे पर नहीं मिलेंगी इसीतरगे कि 400 और 600, 500 यह इसीतरह से आपको लेने में खोई फाइदा नहीं है क्योंकि ना आप इनकी रिपेरिंग होगी ना इनका समान आएगा क्योंकि यह चाइनीज में कंप्री बंद हो चुकि बिल्कुल तरह से यह ना दुबारा आएगी आप बिल्कुल अपने में मस तो यह दुबारा आएगी तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप यह फोन लीजिए यह सबसे अच्छा फोन है लिंबोगनी जिसके लाइफ अच्छी है रिपेरिंग अच्छी है और यह जितने का यह आपको 60680 मिलेगा उससे 50% लेस्ट में उससे भी कम में 60% ओफ लगा लीजिए उसमें मिल जाएगा मतलब अगर यह 100 रुपे का है तो यह सम देर होगा या इसकी आड़ मक्की खतम होई तो दुबारा डल पाएंगी धन्यवाद